परिचय। ये मोतियों का कितना खूबसूरत नेकलेस है। अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें तीन सफ़ेद मोती हैं, तीन काले मोती और आगे भी यही क्रम है। लगता है कि इन मोतियों को एक खास क्रम या विन्यास में लगाया गया है। तो आइए आज विन्यास के बारे में ही और अधिक जानते हैं। आओ सीखें। विन्यास के बारे में बताना। आकारों और संख्याओं के इस्तेमाल से विन्यास बनाना। सम और विषम संख्याओं के विन्यासों को समझना। गुणा और भाग के विन्यासों को पहचानना। विन्यास। क्रिसमस का समय है और सैम अपने क्रिसमस ट्री को लाइटों से सजाने में व्यस्त है। रोशनी की इस लड़ी में लाल, नीले, हरे और पीले बल्ब लगे हुए हैं। ये रंगीन बल्ब आगे भी इसी क्रम में हैं, यानी ये एक विन्यास बनाते हैं। आकार में विन्यास। आइए एक अलग तरह का आकार देखें। अगर आप ध्यान से देखें तो क्रेयॉन की संख्या अपनी ठीक ठीक पुनरावृत्ति नहीं कर रही है। क्रेयॉन का हर रंग बढ़ता जा रहा है। इस तरह के विन्यास को बढ़ता हुआ विन्यास कहते हैं। संख्याओं और अक्षरों में विन्यास। यहाँ संख्या वाले चार्ट पर नज़र डालिए। इनमें किसी न किसी नियम को अपनाया गया है। कतारों में संख्या एक से बढ़ रही है। हर कॉलम में संख्या में दस में वृद्धि हो रही है। विकर्णित यानी डायगोनल तरीके से संख्या 11 से बढ़ रही है। इन्हें बढ़ता हुआ विन्यास कहते हैं। सम और विषम संख्या विन्यास। यहाँ दी गई संख्याओं पर नज़र डालें। दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह। इस श्रृंखला को सम संख्याएँ कहते हैं। सम संख्याओं को दो से भाग दिया जा सकता है और इसने अंत में शून्य, दो, चार, छह और आठ अंक होते हैं। जो संख्याएँ एक, तीन, पाँच, सात और नौ पर खत्म होती हैं, उन्हें विषम संख्याएँ कहते हैं। सम और विषम दोनों ही संख्याओं में हम गिनती में दो का अंतर रखते हैं।
गुणा का विन्यास। यहाँ दिए गए विन्यास को देखिए। चार, सोलह, चौसठ, दो सौ छप्पन, एक हज़ार चौबीस। इस श्रृंखला में दो संख्याओं के बीच का अंतर अलग अलग है। ये अंतर तीन, बारह, अड़तालीस और एक सौ बयानवे का है। इसका मतलब ये है कि ये जोड़ और घटा के विन्यास का पालन नहीं करते। इसमें गुणा के विन्यास का पालन किया गया है। इस विन्यास में अगली संख्या को चार से गुणा करके हासिल किया जाता है। भाग संख्या विन्यास। इसी तरह हम भाग विन्यास भी बना सकते हैं। भाग विन्यास भी गुणा विन्यास जैसा ही होता है। जरा इस श्रृंखला को देखिए। दो सौ छप्पन, चौसठ, सोलह, चार और एक। इस श्रृंखला में अगली संख्या को प्राप्त करने के लिए उसे चार से भाग दिया जाता है। इसे कहते हैं भाग विन्यास। हमने क्या चर्चा की? विन्यास का मतलब है एक ही क्रम में पुनरावृत्ति। ये नियम जोड़, घटा, गुणा या भाग के रूप में हो सकते हैं। सम संख्याओं के अंत में दो, चार, छह, आठ या शून्य होता है। गुणा वाले किसी विन्यास में अगली संख्या को उसी संख्या से गुणा करके हासिल किया जाता है। गुणा वाले किसी विन्यास में अगली संख्या को उसी संख्या से गुणा करके हासिल किया जाता है। भाग वाले विन्यास में अगली संख्या को उसी संख्या से भाग करके प्राप्त किया जाता है।